Beti Bachao, Beti Padhao, save daughter, educate daughter. देश में छोटी लड़कियों को सशक्त करने के साथ साथ उनकी गिरती संख्या के अनुपात को बढ़ाने के लिए एक राष्ट्रीय अभियान की शुरुआत हुई है। इस अभियान का नाम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ है। हरियाणा के पानीपत में 22 जनवरी सन 2015 को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा सफलतापूर्वक इस अभियान का आरंभ किया गया। लड़कियों के प्रति लोगों की विचारधारा में सकारात्मक बदलाव लाने के साथ ही यह योजना भारतीय समाज में लड़कियों की महत्ता की ओर भी इशारा करती है। भारतीय समाज में लड़कियों के प्रति कुछ लोगों की सोच बहुत क्रूर है। ऐसे लोगों का मानना है कि लड़कियां पहले परिवार के लिए बोझ होती हैं और फिर पति के लिए, तथा ये सिर्फ कुछ लेने के लिए होती हैं, देने के लिए नहीं। हालांकि यह सच नहीं है। दुनिया की आधी जनसंख्या महिलाओं की है, इसलिए वे धरती पर जीवन के अस्तित्व के लिए आधी जिम्मेदार होती हैं। लड़कियों या महिलाओं को कम महत्ता देने से धरती पर मानव समाज खतरे में पड़ सकता है, क्योंकि अगर महिलाएं नहीं तो जन्म नहीं। लगातार प्रति लड़कों पर गिरता लड़कियों का अनुपात इस मुद्दे की चिंता को साफ तौर पर प्रदर्शित कर रहा है, जो कि भविष्य के लिए हानिकारक है। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य भारत में निरंतर घट रही महिलाओं की जनसंख्या के अनुपात को संतुलित करने के साथ-साथ उनके अधिकारों को प्रदान करना है। भारतीय संविधान महिलाओं को प्रदत्त अधिकार जैसे शिक्षा का अधिकार, समान सेवा का अधिकार तथा सम्मान के साथ जीने के अधिकार को सुनिश्चित करता है। इस अभियान के तहत सबसे पहले संपूर्ण भारत में पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे को लागू किया गया। कोई भी ऐसा करते पकड़ा गया तो उसके लिए कड़े दंड का प्रावधान है। यदि कोई चिकित्सक भ्रूण लिंग परीक्षण करते हुए या भ्रूण हत्या का दोषी पाया जाता है तो उसे अपने लाइसेंस रद्द होने के साथ-साथ भयंकर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। आज भारत सरकार एवं राज्य सरकारों के संयुक्त प्रयास से देश में जन्म लेने वाली बेटियों की शिक्षा, स्वास्थ्य एवं सुरक्षा सुनिश्चित हो पा रही है। आज बहुत से निजी संस्थान, चैरिटेबल ट्रस्ट तथा व्यक्तिगत रूप से लोग एक दूसरे को जागरूक करने का प्रयास कर रहे हैं। इसका सकारात्मक रूप भी दिखाई देने लगा है।